prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. Kalwa Mumbra के विधायक एवं महाराष्ट्र के गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड ने कहा है कि अरब देशों के दखल के बाद बीजेपी ने नूपुर शर्मा को निलंबित किया है। अगर बीजेपी अपने कार्यकर्ताओं पर लगाम लगाती तो ये कार्यकर्ता किसी के भी धर्म को ठेस नहीं पहुंचा पाते। हिंदू मुसलमान पर अगर भाजपा इन्हें रोकती तो नूपुर शर्मा की हिम्मत नहीं होती, वो पैगंबर मोहम्मद साहब पर अभद्र टिप्पणी करती। गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड ने क्या कुछ कहा है, आपको सुनाते हैं।
देश में किसी भी तरीके का वक्तव्य करना जिससे के कारण धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचे, ये नहीं करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, पैगंबर साहब के बारे में जो बोला गया वो क्यों बोला गया? क्योंकि भाजपा ने अपने कार्यकर्ताओं के ऊपर जो रोक लगानी चाहिए थी, हिंदू मुसलमान जो द्वेष फैलाया जा रहा है उसको अगर भाजपा रोक देती तो नूपुर की हिम्मत नहीं होती ये बात करने की। ये हिम्मत इसीलिए हुई क्योंकि उसको लगा, और ये माहौल देख के तो सच ही लगेगा कि पूरी बीजेपी मेरे साथ है। ये तो अरबिस्तान में जो हुआ इसके वजह से बीजेपी को दो कदम पीछे आना पड़ा, चार कदम पीछे आना पड़ा, नूपुर से पार्टी नूपुर को पार्टी से बाहर निकलना पड़ा। ये अरबस्तान में हुआ इसलिए किया, नहीं नहीं तो नहीं तो नहीं होता। कितने दिन मारोगे आप किसी को? आज आप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोल दिए, पैगंबर साहब के बारे में बोल देंगे, कल बुद्ध के बारे में बोल देंगे, परसों बाइबल में जीसस क्राइस्ट के बारे में बोल दोगे। क्या दुनिया में सभी से दुश्मनी लेना अपने को जिंदा रखेगा? ये आज जो अरबस्तान में हुआ उसकी वजह बीजेपी है, उसके उसकी वजह उनकी करतूतें हैं। वक्त पे रोक लगा देते तो इतनी बेइज्जती दुनिया भर नहीं होती। ये समझना चाहिए था कि अगर राम के बारे में बात करेंगे तो हर हिंदू को दुख लगेगा, हर ये संविधान को मानने वाले को दुख लगेगा। तो इस देश में आपको किसने बोला था पैगंबर साहब के बारे में बोलने के लिए? क्या हुआ देखा ना आपने? हमारे जैसे लोग मोदी जी के हर वक्तव्य से, मोदी जी की भूमिका से हम विरोध करते हैं।
हमको जो चीज पसंद नहीं आती उसका खुलेआम विरोध करते हैं, लेकिन देश में जो बेइज्जती हुई है, पूरे दुनिया में देश की जो बेइज्जती हुई है वो बीजेपी के कारण हुई है, जो हमें बर्दाश्त नहीं हो रही है। आपके एक करतूत के कारण, आपके एक स्पोक्स पर्सन के कारण।